गांदी जी कह रहे थे कि जो भी हमें दाई तो मिला है जिन चीजों को हम समालते हैं चाहे वो प्राकृतिक समसादन हो चाहे वो समय हो चाहे व्यवस्ताएं हो हमें एक ट्रस्टी के रूप में ही उसका इस्तमाल करना चाहिए हम उसके ट्रस्टी हैं हमें उसका सवालना चाहिए गांदी जी ये कहते थे अब आज गांदी जी तो है नहीं लेकिन उनकी बाते उनके आदर्श हम सब के लिए प्रेरा है लेकिन समयानों को शब्दों में बढ़लावाता है स्पिरिट वही रहता है मेरे लिए चौकिदार ये मात्मा गांदी के ट्रस्टी सिप्ट जो सिद्दांध है उसी की एक छोटी सी पहचान है और इस अर्थ में और इसलिए इसलिए यहां बैटा हुआ हर व्यक्ति देश के कौने कौने में बैटा हुआ हर व्यक्ति जो गाउं में है वो भी जो शहर में है वो भी जो पड़ा लिखा है वो भी जो अनपड है वो भी जो पुरूज है वो भी जो महला है वो भी जो खेत में काम करता है वो भी जो डॉक्तर है वो भी जो सिक्षक है वो भी समाज के लिए काम करने वाला व्यापारी हो कामगार हो हर को इचोकिदार है और ये भाव ये भाव जितना प्रबल होगा सवासो करो देश वास्यों की ये जो भावना है ये जितनी प्रबल बनेगी आम भुझे पताईए कोई चोरी करने वाला बचेगा क्या कोई चोरी करने का इरादा बचेगा क्या देश को लूटने का इरादा बचेगा क्या हर कोई अपना दाई को सही निभाएगा नहीं निभाएगा एक जिम्मेबारी का एसास होगा कि नहीं होगा और उसी भाव को ले करके इस चोकिदार ने अपना काम शुरू किया